नमस्कार दोस्तों ये फोटेज़ नेपाल की विमान हाथसे से चंद सेकेंड पहले की है और इस विमान हाथसे में 72 लोगों ने अपनी जान गवा दी प्लेन की ये फोटेज़ बहुत सारे जवाब देती है कि आखिर ये हाथसा क्यों हुआ साथी उस दिन येटी एलाइन के ATR 72 विमान में कुछ जिस्टर्बिंग चीज भी हुई जिस पर किसी की नजर गई नहीं वो ये चीज थी कि विमान के पाइलेट थे कमल केसी साथे साथ को पाइलेट थी अंजू खातिवाडा और हमेशा ये को पाइलेट हमेशा राइट साइ की सीट अंजू खातिवाडा को दी विमान का लेफ्ट और राइट साइड का कोपिट सेम ही होता है लेकिन कुछ additional चीज क्याप्टन वाली सीट यानी की लेफ्ट सीट में होती है तो क्या उस दिन अंजू खातिवाडि का लेफ्ट साइड में बैठना कहीं इस विमान हाथ् से का शिकार हुआ या फिर एक पैसंजर और उसकी हर्गतों की वज़य से यह फ्लाइट क्रैश हुई और यह सब हम जाने के पूरी डिटेल में वीडियो में आगे साथ कि विमान में आखिर क्या हुआ और फोटेज क्या दिखाती हैं कि विमान हाथसा क्यों हुआ आखिर और यह विडियो पूरी इन्फॉमेशन के साथ बरिए और यह इन्फॉमेशन आपको यूट्यूब पर कही भी देखने को नहीं मलेगी तो विडियो को पूरा जरूर देखें क्योंकि विडियो में पूरी डिटेल्स हैं साथ ही आपको बहुत कुछ नया जानने को ज़रूर मि पर लैंडिंग से 10 सेंड पहले ये विमान गोरगी में दुरगटना ग्रस्त हो गया और उन बहत्तार लोग की जिंदगी ने एकदम से करवट बदल ले इतने लोगों की जान गई तो इस फ्लाइट के क्रैश होने की वज़ा आकिर थी क्या क्योंकि उस समय मौसम बिल्कुल साफ था तो मौसम वज़ा नहीं था कि ये फ्लाइट क्रैश हो और इस दुरगटना को साफ करता है वो फोटेज जो की विमान के हाथसे से 10 या 20 सेकंड पहले लिया गया था जिसमें हम देख सकते थी कि विमान का आगे का हिस्सा यानि कि विमान की नोस उपर साइड को थी जो कि आम तोर पर विमान उड़ने के टाइम पर होती है ना कि लैंडिंग के टाइम पर लैंडिंग के टाइम पर एक विमान की नोस येल के साथ लेवल पर होगी इस से ज़ा जानते कि ये stall condition होती क्या है आखिर विमान में और क्या ये पाइलेट की गलती थी या फिर कोई technical fault थी या फिर कुछ और थी दोस्तों एक plane के basics को देखे तो एक plane में engine होता है जो कि thrust पैदा करता है जिससे विमान आगे की और बढ़ता है और plane के wings उस thrust से ही air के movement से lift पैदा करते हैं यानि कि विमान को हावा में उपर उठाते हैं और जब भी एक विमान runway पर take off करने के लिए जाता है और उसके बाद जैसे ही take off करता है तो उसकी front nose को हम उपर देखते हैं और tail को हम लोग नीची देखते हैं इसके वज़ा से wings के साथ एक angle बनता है और wings के साथ उस angle की उस हिसाब से तो yeti airline के plane को भी उपर जाना चाहिए था ना कि नीचे crash करना चाहिए था पर यहाँ पर एक काफी बड़ा difference था plane छोटा हो या बड़ा हो जब तक एक विमान एक certain angle की range के बीच में होगा तब ही तक उसके wings उसके लिए lift generate कर पाएंगे यानि कि इसको उपर धके पाएंगे जिस angle को कहा जाता है angle of attack और वो zero से लेकर 16 degree तक होता है और जैसी विमान का angle 16 degree critical angle of attack से उपर होने लगता है तो यहाँ पर condition change होने लगती है जो विमान का lift है वो drag में convert हो जाता है यानि कि विमान और जादा धीरे होने लगता है साधे साथ विमान के upper portion की जो air होती है वो कही न कही circulate करने लगते है जिससे disturbance क्रियोट होता है जो कि आप इस फोटे से देख सकते हो और इसी condition को कहा जाता है कि विमान stalled हो गया यानि कि विमान stalled condition में आ गया और यहाँ पर कुछ ऐसी ही condition बनी yeti airline के इस aircraft के साथ जहाँ पर इसकी nose उपर थी यानि कि critical angle of attack से ज roll होना शुरू किया और उसके बाद यह crash हो गया यानि कि experts की माने तो यह विमान 100% stalled condition में आया जिसके बाद ही यह crash हुआ है लेकिन अभी तक यह साफ नहीं है कि यह pilot की वज़े से stalled condition में आया या फिर कोई technical failure के वज़े से आया कुछ real life experiment भी किये गये इस stalled condition को लेकर दिखा जाता है कि जब विमान को एक certain angle यानि कि critical angle of attack 16 degree से उपर ले जाया जाता है तो wings के ऊपर की air कैसे circulate करने लगती है आप लोग इस real example से देख सकते हो और इसी condition को इस stalled condition कहा जाता है पर इस विमान हासे से एक और बड़ी चीज है जो कि गायब दिखरी है यानि कि इस साल का अनुभव था विमान उड़ाने का वो काफी तजूबरदार पालेट थे और उन्होंने कई सारे copilot को भी train किया था साहई साथ उस दिन विमान के copilot थी अन्जू खातीवारा दोस्तों अन्जू खातीवारा को भी विमान को उड़ाने का काफी अच्छा experience था दोस्तों के बाद से वो captain बन जाती यानि कि मुख्य pilot बन जाती लेकिन शायद नीती को कुछ और ही मन्सूर था और जब एक विमान हाथ से का शिकार होता है तो उसके हर एक पहलू को देखा जाता है और उस दिन लेफ्ट साइड में बैटी थी अन्जु खाती वाड़ा और co-pilot की जिगह बैटे थे में कैप्टन कमल केसी अब कॉक्पिट की बात करें तो दोनों साइड का कॉक्पिट आल्मोस सेम होता है लेकिन कैप्टन के साइड के कॉक्पिट में कुछ चीजे एक्स्टा होती है जैसे कि NWS यानि कि NWS वेल स्टेरिंग और विमान को उड़ाने के कुछ नेचुरल कारण होते हैं जिसकी वज़य से ही कैप्टन को हमेशा लेफ्ट साइड की सीट दी जाती है लेकिन उस दिन मापर सीट की अदला बढ़ दी थी अब अंजुकाती वड़ा हमेशा से एक कोपालेट रही है वो विमान को हमेशा से राइट साइड में बैट कर ही संचालित करती रही है हाला कि दोनों ही तरफ के कंट्रोल मुसली सेम ही होते हैं लेकिन कुछ कंट्रोल सेंटर में भी होते हैं यानि की बीच में होते हैं और अगर वो उस दिन लेफ्ट साइड में बैट थी तो उनको कहीं न कहीं एक difference होता होगा उस दिन center के control में जो कि उनको right hand से करने पढ़ दे होंगे यह चीजे वैसे हों कि जैसे आप नेपाल में left side में बैटके गाड़ी चलाते हैं और आप foreign country में जाते हैं और वहाँ पर right side में बैटके आपको गाड़ी चलानी पढ़ती हो जिसमें बहुत आप दिक्कत तो नहीं होती है पर एक difference ज़रूर create होता है गाड़ी को चलाने में तो कुछ वैसा ही difference कहीं है कि अंजू खातिवारा के लिए भी रहा होगा लेकिन आम तोर पर pilots दिन सभी चीजों के लिए काफी well trained होते हैं यान कि विमान की speed कम होती हैं जिसके करणण पंक से टक्राने वाली हवा कम हो जाती है और इसके चलते lift भी कम होती ही यानि की plane को ह morals में बनाये के लिए दिक्कत होती है जिसके लिए विमान के पंकों में एक mechanism होता है आपया थोड़ा सा और ये सारी ही चीज़े तब ही clear होंगी जब एक अच्छी तरीके से जाच की जाएगी उस black box से लेकिन इसमें नेपाल का aviation सेक्टर काफी ज़दा पीछे है ये investigation ठीक से होती नहीं चीज़ों को दबा दिया जाता है जिसके कारण ही और विमान हाथ से होते ही जा रहे है तो आम पाइलेट्स को काफी अच्छी तरीके से सिखाया जाता है लेकिन यहाँ पर जब तक पाइलेट्स कंडीशन से निकलते विमान हाथ सा हो चुका था पर एक और चीज़ है जो कि विमान के हाथ से कारण हो सकती थी वो थे passenger दूसर एक passenger उस landing के समय ही facebook live कर रहे थे जिनका नाम उसको बंद रखे और उसका नजर अंदाज काफी बड़े तौर पर passenger करते हैं और उस वक्त बे उस flight में सोनु जैसवाल उस चीज़ का उलंगन कर रहे थे और वो अपने phone को open करके network पर लाकर facebook live कर रहे थे लेकिन यहाँ पर इस विमान हाथ से में सोनु जैसवाल की वज़े जिसकी वज़े से सभी rules को follow करना बहुत जाद जरूरी होता है ऐसी जगहों पर दूसो नेपाल में विमान ATR 72 हाश्य का शिकार हुआ तो क्या ही विमान सेफ है कई इन विमानों में कोई दिक्कत हो नहीं जिसके कारण यह हाथसा हुआ है दूसो विमान ATR 72 1980 से बनते चले आ और यह विमान काफी समय से नेपाल में यूज हो रहा है और दुनिया भर के कई जगहों पर यूज होता है तो विमान में कोई problem नहीं है जिसके कारण यह विमान दुरगटना गरस्त हुआ है लेकिन दोस्तो नेपाल का aviation sector के history कोई अच्छी नहीं रही है जहां दुनिया भर में विमान हाच्चों का graph नीचे की ओर जा रहा है तो वहां नेपाल में विमान हाच्चों का graph उपर की ओर जा रहा है कारण ठीक से maintenance नहीं होना insufficient training होना सही साथ lack of standards और updation की चलते और यही कारण की नेपाल में accidents जादा होते लेकिन सिर्फ यही कारण नहीं है नेपाल में एक take off के लिए काफी मुश्किल हो सकती है क्योंकि इन runways के आसपास है उचे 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 पहाड जिसके चलते इनमें बहुत जादा दिक्कत आती है और जादा हाच्चों का शिकार होता है विमान लेकिन इन natural causes को अगर अलग भी कर दिया जाए तो कहीं नेपाल में हाच्चों का नमबर काफी जादा डाउन हो जाएगा क्योंकि इस recent विमान हाच्चे में भी natural कारण नहीं था ये कहीं न कहीं technical failure, maintenance failure या फिर pilots की ही कलती थी बीते 30 सालों में नेपाल में 27 बड़े विमान हाच्चे हुए हैं अभी जादा महीने नहीं हुए 29 मही 2022 को ही तारा एयलाइन का ए skid कर जाती है जिसके कारण 51 लोग की जान जाती है फिर 2016 में तारा एयलाइन का इक और विमान क्रैश होता है जिसमें 23 लोग की जान जाती है और ऐसे ये numbers बढ़ते जाते हैं और इस पर एक बहुत जाद सीरियस एक्शन की ज़रूरत है नेपाल की administration की तरफ से जिससे इन जान में लेते हुए rules को सही गया जाए maintenance, pilots की training और इन सब चीजों को कड़ा किया जाए जिसे कोई भी मासूम की जान और ना जाए हाला कि अभी तक ETA Line ATR 72 के विमान हासे का सही कारण नहीं पता चला है लेकिन ये तो पता है कि विमान install condition में आया जो कि pilot की error से आ सकता है टेक कोई technical issue, comment box में comment करके अपनी राया जरूर दीजगा तो कि आपके राया बहुत जदधा important है हम सभी के लिए, अगर ये वीडियो आपको information लोगा तो please इसको like जरूर कीजएगा, हमारी मेहनत के लिए इस पर एक comment जरूर कीजएगा, जिससे YouTube और इस वीडियो को recommend कर सके, जिसस बहुत सारे लोगों तक ये information पहुँच सके, क्योंकि हमने बहुत सारे research किये और बहुत सारे information को निकाला है, जिसके बाद हम इस information को आप तक पहुँचा पा रहे हैं, तो please वीडियो को like जरूर कीजएगा, share जरूर कीजएगा, और एक comment जरूर कीजएगा, ताकि सब तक ये